तो Hello guys, मेरा नाम है Swapnil dev Shrivastava. तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जो मेरा i20 में inbuilt navigation आता है वो क्या क्या मतलब फीचर प्रोवाइड करता है और कैसे काम करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम मेरा चालू है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे हम चल देंगे तो यहाँ पे बहुत सारा चीज़ खुल जाएगा जो मैंने रिसेंटली सर्च किया था। तो यहाँ कैंसिल कर दूंगा। जैसे कि ये है, यहाँ से मैं इसे मिनिमाइज़ करूँगा, जैसे कि देख सकते हैं। अब मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जैसे कि मेरे को जाना है रायपुर, तो यहाँ पे मैं क्लिक कर दूँगा एक बार, ये रायपुर में हो गया। तो यहाँ पे सेट डेस्टिनेशन कर दूँगा थोड़ा, जैसे कि मैंने यहाँ डेस्टिनेशन सेट कर दिया है रायपुर के N H one thirty B में। तो यहाँ पे हम गाइडेंस चालू कर देंगे तो यहाँ पे आपको सब चीज़ दिखा देगा। अराइवल टाइम मतलब कितना टाइम में आप पहुँच सकते हो अगर अभी निकलोगे तो, जैसे कि यहाँ दिखा रहा है अभी कि पाँच सत्रह हो रहा है, तो एक पच्चीस में थ्री ट्वेंटी वन किलोमीटर हम पहुँच सकते हैं। और रिमेनिंग टाइम भी आप चेक कर सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं एट आवर एट मिनट। भाई बहुत काम का फीचर है ये, तो इसे मैं कैंसिल कर दूंगा। ये रूट चालू हो गया है। अगर मैं अब गाड़ी चलाऊंगा तो ये अपना बताना शुरू करेगा, है ना। तो जैसे मैं कैंसिल रूट कर देता हूँ और मैं यहाँ मेनू में जाऊँगा तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ मैंने मेनू में गया और यहाँ पे हम नेम डालेंगे, कोई भी नेम डालेंगे तो ये सर्च हो जाएगा। और हम पीछे चल देंगे तो यहाँ एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस है, यहाँ पे जो पीडीआई कैरेक्टर कैटेगरी है भाई ये बहुत अच्छा है। देखो जैसे कि आपको रेस्टोरेंट देखना है, ऑटोमेटिव देखना है, कोई ट्रैवल टूरिस्टम देखना है, शॉपिंग के लिए, एडुकेशनल, स्कूल स्कूल कॉलेज, मंदिर देखना है या कुछ भी हेल्थ सर्विस देखना है, तो भाई सब चीज़ इसमें है। जैसे कि रेस्टोरेंट में चल देंगे तो नियर बाय कितना किलोमीटर है सब चीज़ दिखा देगा गाइस, यहाँ आप देख सकते हैं। और फिर जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे सब चीज़ इंडियन कौन सा क्या है सब में आ जाएगा। और यहाँ पे हम जैसे कि शॉपिंग में चल देंगे, ऑल शॉपिंग सेंटर में जाएंगे तो आपको सब जितने भी शॉपिंग सेंटर है सबका पता चल जाएगा कितने कितने दूर में है। यहाँ पे आप सेट भी कर सकते हैं by name, by distance, by category. हम पीछे चल देंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं ऑटोमेटिव में चल देंगे तो ये आपको कार का बताएगा, Hyundai सर्विस डीलरशिप, पार्किंग भी बताएगा आपको कि कहाँ कहाँ है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्यूल स्टेशन भी बताएगा कितने कितने दूर में है, है ना। और यहाँ पे इसके सर्विस में यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे नीचे चलते हैं हेल्थ सर्विस में आपको सब hospital, ambulance, blood bank, gym सब चीज़ बताएगा यहाँ पे गाइस। बहुत काम का ये Navigation सिस्टम है यार।
और जैसे कि यहाँ पे आप हिस्ट्री में देखेंगे तो ये आपको बताएगा कि आप कहाँ कहाँ गए थे, डेस्टिनेशन, स्टार्टिंग पॉइंट, फिर यहाँ पे सर्चेस, सब चीज़ बताएगा ये, है ना। हम पीछे चल देंगे तो एड्रेस बुक में जाएंगे तो यहाँ पे आप सेव कर सकते हैं आपका एड्रेस, है ना, फेवरेट्स जो भी आपका घर का लोकेशन है सब सेट कर सकते हैं। यहाँ पे इमरजेंसी में चल देंगे तो यहाँ पे आपको जो भी इमरजेंसी में काम वाले चीज़ है वो सब दिखा देगा, जैसे fuel, hospital, police station, Hyundai service, Hyundai dealership, है ना। तो यहाँ पे आप पीछे चल देंगे, कोऑर्डिनेट में देखेंगे तो यहाँ पे आप लॉन्गिट्यूडनल, लेटीट्यूडनल सब चीज़ सेट कर सकते हैं। सेटिंग में जाएंगे तो आप कलर चेंज कर सकते हैं, मैप डिस्प्ले चेंज कर सकते हैं, फिर सब चीज़ यहाँ पे बहुत सारे इंफॉर्मेशन चीज़ है। स्पीड लिमिट भी आप देख कर सकते हैं, तो यहाँ दिखा है जैसे कि आप स्पीड लिमिट जो रोड का पचास है, अगर आप साठ सत्तर में चल रहे हैं तो ये आपको वार्निंग दे देगा, है ना। तो इसको फिर से कर देता हूँ। और यहाँ पे हम जैसे कि रूट पे चल देंगे तो जब आप रूट सेट करेंगे तब ये दिखाएगा कि कौन सा रूट है, रूट का नाम, सब चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं। अभी कुछ सेट नहीं है तो नहीं बता रहा है ये। और आप सोच रहे होंगे गाइस ये काम कैसे करता है, तो मैं बता दूं यहाँ पे एक तो चिप आता है, जैसे कि इसमें खोलूँगा ऐसे, ये देख सकते हैं गाइस, ये एक चिप आता है यहाँ पे, ये देख सकते हैं। इसमें सब चीज़ डला रहता है Navigation का। ये आपको डीलर डाल के देता है जब आप गाड़ी का डिलीवरी लेते हैं तब। इसको आपको कुछ नहीं है, सिंपल लगाना है, प्रेस कर दिया, ये बंद हो जाएगा। फिर ये आपका फिर से रिस्टोर हो जाएगा, रिस्टार्ट हो जाएगा आराम से, जैसे कि आप देख सकते हैं। भाई ये बहुत काम का चीज़ है। और उस टाइम पे 2018 में इसके कॉम्पिट कंपटीशन में जो आपकी बलेनो आती थी और जितने भी कार्स आती है भाई, उसमें सबसे अच्छा inbuilt navigation इसी का लगा भाई मेरे को अभी तक। और बलेनो में तो आता भी नहीं है। और आज के डेट में आपको जितनी भी हैचबैक आ रही है भाई बलेनो को छोड़ के, सब गाड़ी में आपको inbuilt navigation मिल जा रहे हैं, है ना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.